Hey everyone, welcome in Soni educational coaching centre. Today we are doing prepositions. सबसे पहले जब भी हम कोई टॉपिक पढ़ते हैं ना, उसमें जो हमारी हेडिंग होती है ना, उसको देखते हैं preposition. It means, pre means होता है पहले और पोजीशन मीन होता है स्थान। जो अपना स्थान पहले लेता है किससे? नाउन और प्रोनाउन से। कि प्रीपोजिशन एक ऐसा वर्ड होता है कि नाउन या प्रोनाउन का आपस में किसी भी चीज़ से क्या रिलेशन है, इसको शो करने के लिए हम यूज़ करते हैं प्रेपोजिशन का। प्रेपोजिशन जैसे कि आपको नाम से पता लग गया कि कब आती है, नाउन या प्रोनाउन से पहले आती है। सबसे पहले हम जो पहली प्रेपोजिशन है वो पढ़ रहे हैं हम एट। एट का हम यूज़ करते हैं किसी भी पर्टिकुलर टाइम के लिए, जैसे एट डन, सुबह का टाइम हो, at morning, at six o'clock, जो हमारा फिक्स टाइम होता है पर्टिकुलर, उसके लिए हम यूज़ करते हैं एट का। दूसरा यूज़ होता है इसका एज के लिए, जैसे एट सिक्सटीन या at the age of sixteen. Third use होता है कोई भी फिक्स प्लेस होता है, जैसे आपको रेलवे स्टेशन पे जाना है तो वहाँ पे आप ना तो ऑन जाते हो ना इन जाते हो, एट द रेलवे स्टेशन बोला जाता है। फिर फिक्स प्लेस के लिए आता है, जैसे आपको टीचर ने बोला लुक एट द बोर्ड, आपको कभी भी टीचर ये नहीं कहता लुक ऑन द बोर्ड या look in the board. Teacher हमेशा आपको बोलता है look at the board, board की तरफ देखो। तो वो बोर्ड क्या है, वो हमारा क्या है, फिक्स प्लेस है, उसके लिए हमने किसका यूज किया है, एट का यूज किया है। इसके बाद आता है हमारा ऑन। ऑन का यूज होता है कोई भी हमारी फिक्स डेट होती है या डे होता है, जैसे ऑन मंडे या ऑन फोर्थ जुलाई, इस तरीके से हम यूज करते हैं ऑन का। इसके बाद आता है ऑन का यूज किया जाता है किसी भी सरफेस को शो करने के लिए, लाइक this, ये पेन है और मेरे हाथ के ऊपर है। जब कोई चीज़ किसी दूसरी चीज़ को टच कर रही है बिल्कुल पास में, तब हम किसका यूज़ करते हैं, ऑन का। तो अगर अब आप देखते मैंने जो पेन अपने हाथ पे रखा हुआ है तो मैं क्या एग्जांपल देती, the pen is on my hand, तब मैं किसका यूज़ करती, ऑन का, या फिर the book is on the table. इसके बाद ऑन का यूज आता है किसी भी चीज़ को, जैसे डिवाइस होती है या हमारी मशीन्स होती हैं उनको शो करने के लिए। जैसे आप फ़ोन का यूज़ कर रहे हो, ही इज़ ऑन मोबाइल, क्या वो फ़ोन के ऊपर खड़ा है? नहीं, वो मोबाइल को यूज़ कर रहा है, तब हम किसका यूज़ करते हैं, ऑन का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट आता है he is solving the sum on calculator, क्या वो कैलकुलेटर के ऊपर खड़ा है? नहीं। ऑन का मतलब होता है जब कोई भी डिवाइस या मशीन को हम यूज़ करते हैं तब हम यूज़ करते हैं ऑन का।
इसके बाद नंबर फोर यूज होता है उनका जो हमारे बॉडी पार्ट्स होते हैं उनको शो करने के लिए। Like this, my mother kissed me on my forehead, मेरी माँ ने मुझे मेरे माथे पर किस किया। तो इस तरीके से बॉडी पार्ट को शो करने के लिए हम किसका यूज करते हैं, ऑन का। और नंबर फाइव इसका यूज होता है किसी भी चीज़ की स्टेट्स दिखाने के लिए, मीन्स कि उसकी स्थिति क्या है। आपको बहुत अच्छे से पता है कि जब हमारी समर सीजन आता है तो हमें मैंगो बहुत अच्छे लगते हैं और मैंगो की डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। इस टाइम में जब आपकी सर्दियां हैं तो आपको जो ऑरेंज है उनकी डिमांड्स बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं। तो इस तरीके से किसी भी चीज़ की जो स्टेट्स होती है, स्थिति होती है, उसको शो करने के लिए हम यूज़ करते हैं ऑन का। Like this, the juice is on demand. फिर आता है आपका ऑन टू। अब ऑन मैंने ऊपर और टू मीन से, ऑन और टू दोनों को मिलाकर बना है आपका ऑन टू। ये किसके लिए शो होता है? ये आपको मोमेंट शो करने के लिए किया जाता है। जैसे कि move the books on to the shelf. आपकी किताबें अपने आप तो चल के अलमीरा में जाएंगी नहीं, जब आप उनको किताबों को उठा के रखोगे अलमीरा के अंदर, सेल्फ के अंदर, तो आप किसका यूज करोगे, ऑन टू का। अब आपको छत पे चढ़ना है, she climb on to the roof, वो छत पे गई तो कैसे गई, कूद के गई, जंप करके गई, कैसे गई, चल के तो गई, उसने मूवमेंट तो किया। तो इस तरीके से जो मूवमेंट होती है उसके लिए हम यूज करते हैं ऑन टू का। इसके बाद आता है आपका अपॉन। अपॉन का मतलब होता है कोई ऐसी चीज जैसे इमीडिएटली आफ्टर डूइंग समथिंग और समथिंग हैपन, मतलब कुछ भी घटित हो जाता है उसके बाद में कुछ चीज़ करना, वो क्या कहलाता है, वहाँ पे हम किसका यूज़ करते हैं, अपॉन का यूज़ करते हैं। जैसे आपको यहाँ एग्जांपल दे रखा है, Sangeeta got married immediately, Sangeeta ने तुरंत शादी कर ली, कब, up to passing out the college, जैसे ही उसने कॉलेज को पास आउट किया उसने शादी कर ली। इसके बाद आता है आपका इनटू। इनटू क्या शो करता है, इनटू शो करता है मूवमेंट को। अभी मैंने ऑन टू के लिए आपको बताया था, वो तो किसी चीज़ के ऊपर के लिए यूज़ किया जाता है। इनटू होता है जिसे आप कहीं भी खड़े हो और चल के आप रूम के अंदर जा रहे हो, अगर कोई चीज़ ऑलरेडी पड़ी होती है वहाँ पे तब तो हम इनका यूज़ करते हैं, बट अगर आप चल कर जा रहे हो तो it means आप मूवमेंट कर रहे हो, और मूवमेंट करके जब किसी चीज़ के अंदर आप जाओगे तब आप यूज़ करोगे इन टू का। जैसे he went into the room, वो कहाँ गया, कमरे में गया। The cat jumped into a ditch. तो इस तरीके से जब कोई चीज़ मूवमेंट करके किसी दूसरी चीज़ के अंदर जाती है ना, तब हम यूज़ करते हैं इन टू का। इसके बाद आता है आपका बिटवीन और अमंग। जैसे आपके पास कोई भी चीज़ है, और दो फ्लावर्स के बीच में रखी हुई है। जब अब ये दो चीज़ों के बीच में रखी हुई है तब हम यूज करते हैं बिटवीन का। अब थोड़ा सा ध्यान से समझना कि जब कोई भी चीज़ दो चीज़ों के बीच में होती है तब यूज होता है बिटवीन का। अगर यही चीज़ चार, पाँच, दस, पंद्रह, बीस चीज़ों के बीच में है तब हम यूज करते हैं इसका अमंग। कि जब कोई भी चीज़ दो चीज़ों के बीच में होती है, चाहे वो पर्सन हो, चाहे वो प्लेस हो, चाहे थिंग हो, जब वो दो के बीच में होगा तब यूज होगा उसमें बिटवीन का, और अगर वो दो से ज़्यादा के बीच में है तब यूज होता है अमंग का। इसके बाद आता है आपका बाय और विद। अगर आप कहीं जा रहे हो, जैसे आप बाइस्किल वगैरह से जा रहे हो, अगर आप पैदल चल रहे हो तब तो आप ऑन फुट लिखोगे, ठीक है। बट अगर आप किसी भी व्हीकल के साथ जा रहे हो ना, जैसे आप स्कूल जा रहे हो बस से, तो बाय बस लिखोगे। विद का मतलब होता है आपने कोई पोइम लिखी, पेन के साथ लिखी, या आपने किसी को मारा, लकड़ी के साथ मारा, या किसी चोर ने डाकू को, किसी भी डाकू को मारा पुलिस ने, तो अपनी गन के साथ मारा। जब हम औजार का किसी चीज़ का यूज़ करते हैं तब हम लगाते हैं विद, और कहीं आने जाने के लिए यूज़ किया जाता है बाय का। इसके बाद इन फ्रंट ऑफ और बैक आपको पता है इन फ्रंट ऑफ होता है के सामने, जो चीज़ बिल्कुल जस्ट सामने होती है। अबो का मतलब होता है कोई चीज़ जस्ट बिल्कुल ऊपर की तरफ होती है, तब हम यूज़ करते हैं अबो का। और बिलो मीन्स किसी भी चीज़ के, जैसे आपने कोई पिक्चर रखी है पिलो के नीचे, तो आपने कहाँ रखी है उसको, बिलो the pillow रखी है। It means कोई चीज़ जस्ट किसी चीज़ के नीचे होती है तब हम यूज़ करते हैं बिलो का, और जब जस्ट ऊपर की तरफ होती है तब हम यूज़ करते हैं अबो का। अबो का यूज हम पोजीशन दिखाने के लिए भी करते हैं कि जो मैनेजर है वो मेरे से जस्ट एक ही कदम। अभी तक हमने ये देखा कि कौन-कौन सी प्रीपोजिशन का यूज हम कहाँ-कहाँ पर करते हैं। मैं इनको आपको एक साथ रिटर्न करके दिखाती हूँ। जैसे यहाँ पे आपको प्रीपोजिशन और पोजीशन दिखाना है। पोजीशन का मतलब होता है किस जगह के लिए वो हमें बता रहा है कि उसकी स्थिति क्या है, तो इसके लिए यूज किया जाता है in, on, under, behind, over, after, before etcetera. अगर हमें प्रीपोजिशंस ऑफ प्लेस देखना है तो उसके लिए यूज होता है at, in, on, under, near, far. अगर हमें डायरेक्शन के लिए यूज करना हो तो हम यूज करते हैं at, into, from, to, in front of. और अगर हमें टाइम के लिए देखना हो तो since, for, in, at, will, by, to, during, from.
ये तो थी हमारे प्रीपोजिशंस। इन प्रीपोजिशन के साथ साथ आता है हमारा prepositional phrase. The prepositional that, uh, the preposition that are used in a group of word are called prepositional phrases. कि जो भी प्रीपोजिशन होती हैं उनको अगर हम ग्रुप के अंदर यूज करते हैं उसको बोला जाता है प्रीपोजिशनल फ्रेज। जैसे आपको यहाँ पे दे रखा है in between of, in favour of, in case of, in front of, by means of, in spite of, on account to, with regard to, in addition to, as a result of, because of, at the bank of. Now we are doing exercise. और एक्सरसाइज में सबसे पहले हमें क्या करना है, underline the preposition in the given passage. यहाँ एक पैसेज दिया गया है जिसके अंदर हमें क्या दे रखी है, प्रीपोजिशन, और हमें क्या करना है, उसको अंडरलाइन करना है। Formula One is an exciting sport for, यहाँ पे जो फोर है वो क्या है, हमारी प्रीपोजिशन है। इसके बाद नेक्स्ट लाइन में है इन, थर्ड लाइन में भी आपको यहाँ पे इन है। इसके बाद यहाँ पे ऑन, इन, थ्रू, इन, यहाँ पे है ऑफ, ऑफ 19। इसके बाद सेकंड आता है आपका फिल इन द ब्लैंक्स। यहाँ पे आपको प्रीपोजिशन फिलअप करनी है। My house is behind the school, मेरा घर कहाँ है, स्कूल के पीछे है। अगर यहाँ बिहाइंड नहीं लिखना चाहते आप यहाँ इन फ्रंट ऑफ भी लिख सकते हो, बट यहाँ पे हमें प्रीपोजिशन फिल करनी है, न कि prepositional phrase. We should not laugh at others, हमें दूसरों पे हंसना नहीं चाहिए। This room is sufficient for us, ये कमरा हमारे लिए काफ़ी है। I was born in Delhi, मैं दिल्ली में पैदा हुआ था। We should be careful towards our health, हमारी हेल्थ के प्रति हमें सावधान रहना चाहिए। Was he not a witness of the scene. Next है I am hopeful for getting a good job, I have no objection for his proposal. She has a pen to write on, कि इसके ऊपर लिखने के लिए उसके पास पेन है। नेक्स्ट है his brother is guilty after absenting himself from duty. इसके बाद आती है आपकी एक्सरसाइज सी, और सी में आपको प्रीपोजिशनल फ्रेज रिटर्न करने हैं। Call us at hundred in case any emergency. They should welcome all the guest with regard to their parents.
Hema speaks in favour of my views. There is a girls college in front of the hospital. अब यहाँ पे देखो इन फ्रंट ऑफ दे रखा है, अगर मैं वहाँ प्रीपोजिशन की जगह इसको भरती तो वो फिलअप हो जाता और वो फिलअप हमारा रॉन्ग होता। Abhishek will be elected an M L A because of the public. इसके बाद आता है हमारी डी एक्सरसाइज में, यहाँ पे एक मदर है और एक उनकी डॉटर है जो आपस में क्या कर रही है, बातें कर रही हैं, कन्वर्सेशन कर रही हैं, और उन कन्वर्सेशन के बीच बीच में कहीं कहीं पे स्पेस छोड़ा हुआ है किसके लिए, प्रीपोजिशन के लिए। हमें वो प्रीपोजिशन क्या करनी है, फिलअप करनी है। जैसे यहाँ पे है mother, please help me to clean the house, some guest are coming over in the evening. Neena, please put the books on the table and the toys in the box. कि किताबों को टेबल पे रखो और जो टॉयज है उनको बॉक्स में रखो। Neena, mummy should I clean the window pane from this cloth, क्या मैं इस कपड़े से जो विंडो के शीशे हैं उनको साफ कर दूं? Mother, yes please Pawan, you can then help me lay out the rug on the centre table. Neena, I am putting this stool on the sofa mummy. Mother, thanks, I am going to the store room to get the feathers duster for there. Neena, I will get it for you mummy, it's into the washing machine. ये है आपका चैप्टर। प्लीज़ वीडियो को शेयर करें, लाइक करें एंड कमेंट करें। Thank you.